दुनिया का सबसे पवित्र और खास रिष्टा पती पतनी का माना जाता है। पवित्र रिष्टे को निभाना पड़ता है। वो बात अलग है कि आजकल तलाक और अलगाओ की खबरे को जाद ही सामने आती रहती है। लेकिन अगर हम आपसे कहें कि दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पती पतनी सिर्फ रात के लिए बनते हैं और सुभा ही होते वो अजनबी बन जाते हैं और ऐसा वो हर रोज करते हैं आप सोच रहे होंगे इसमें नया क्या है तो आपको बता दें ये लोग कभी कभी एक ही इंसान के साथ जिंदगी भर सिर्फ रात को ही पती और पतनी का रिष्टा निभाते हैं और सुभा होते ही सब कुछ भूल जाते ह ये सब कुछ कहीं और नहीं बलकि पूरी दुन्या को कोरोना वाइरस देने वाले चीन में होता है चीन के युनान प्रांथ में ऐसी ही एक अजीव गरीब शादी का चलन है ये सब कुछ मूसो जनजाती के लोग करते हैं जो की लुगू लेक, शीनशुई, नदी के, पाइल दूसरे से मिलते हैं, शादी के बाद लड़का हर रात लड़की के घर जाता है और फिर सुबह होते ही अपने घर वापस लौट आता है, कहा जाता है कि इनका रिष्टा विश्वास पर चलता है, दोनों के विशारिक संबंद के अलावा कोई दूसरा रिष्टा नहीं होता है, ये जब चाहें किसी के साथ भी शादी कर सकते हैं, आपको जानकर हैरानी होगी कि ये लोग बच्चे भी पैदा करते हैं, लेकिन इन बच्चों को सिर्फ और उरत और उनके परिवार वाले ही पालते हैं, आदमी का बच्चे या पतनी से कुछ लेना देना नहीं होता है ऐसा ये लोग सद्यों से करते आ रहे हैं इस अनुखी परंपरा की चर्चा दुनिया भर में होती है लेकिन लोगों के लिए ये एक समान्य सी बात है